नमस्ते नमस्कार दोस्तों भगवान चित्र में नहीं बल्कि चरित्र में मिलते हैं तो क्या है वो तीन लेसंस जो हम हनुमान जी के चरित्र से सीख सकते हैं तो पहली सीख है devotion and dedication दोस्तो जैसे हनमान जी प्रभुराम के भक्त है उनके सभी कारियों के लिए समर्पित है उसी प्रकार हमें भी अपने सभी कारियों जो भी हम कर रहे हैं उसके प्रति समर्पित होना चाहिए दूसरी सीख overcoming obstacles अर्चनों मुसीवतों का सामना करना जैसे हनमान जी ने अपने सक्ति और सहस जैने कटनाईयों को पार किया उसी प्रकार हमें भी इससे यही संदेश मिलता है कि जीवन की हर चुनोतियों का सामना करना चाहिए और पिना डरे मुसीवतों को रौंद कर उससे बाहर आना चाहिए तीसरी और सबसे महतपूर्ण सिक wisdom and knowledge ग्यान और ग्यान अरजन करना हमारे हनमान जी एक ग्यानी और बुद्धिमान भक्त है और वो हमें भी यही बताते हैं कि ग्यान अरजन करना और सदैव सीखने की एक्षा रखना हमें आगर बेहतर बनना है तो जरूरी है दोस्तों तो यह थी तीन बाते जो हम हनमान जी के चरितर से सीख सकते हैं और अपने जीवन में उतार सकते हैं अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे जाया स्यादा सेयर करना मिलते हैं नेक्ट वीडियो में नई सोच के साफ तब तक के लिए दिल से साथ धन्यवाद